होली रंग पंचमी श्री रामकृष्ण-वचनामृत, पृष्ठ 435 तथा 441। दक्षिणेश्वर में भक्तों के संग में। भक्ति योग। श्री रामकृष्ण कमरे में छोटे तखत पर समाधि मग्न बैठे हुए हैं। सब भक्त जमीन पर बैठे हुए टकटकी लगाए उन्हें देख रहे हैं। महिमाचरण, रामदत्त, मनमोहन, नवाई चैतन्य, नरेंद्र, मास्टर आदि कितने ही लोग बैठे हुए हैं। आज होली है, फाल्गुन पूर्णिमा, महाप्रभु श्री चैतन्य देव का जन्मदिन है। रविवार पहला मार्च अठारह ईस्वी। भक्तगण एक टक देख रहे हैं। श्री रामकृष्ण की समाधि छूटी। इस समय भी भावपूर्ण मात्रा में है। श्री रामकृष्ण महिमा चरण से कह रहे हैं, बाबू, हरि भक्ति की कोई कथा? महिमा चरण, आराधितो यदि हरिस्तपसा ततः किम, नाराधितो यदि हरिस्तपसा ततः किम, अंतर्बहिर्यदि हरिस्तपसा ततः किम, नान्तर्बहिर्यदि हरिस्तपसा ततः किम, विरम विरम ब्रह्मन किम तपस्यासु वत्स, व्रज व्रज द्विज शीघ्रम शंकरम ज्ञान सिंधुम, लभ लभ हरिभक्ति वैष्णवोक्ताम सुपक्वाम भवनीगढ़ निबंधच्छेदनिम कर्तरिम च। नारद पंचरात्र में है कि नारद जब तपस्या कर रहे हैं उस समय यह दैववाणी हुई, यदि हरि की आराधना की जाए तो फिर तपस्या की क्या आवश्यकता, और यदि हरि की आराधना न की जाए तो भी तपस्या की क्या आवश्यकता। अंदर बाहर यदि हरि ही हो तो फिर तपस्या का क्या प्रयोजन, और अंदर बाहर यदि हरि ना हो तो भी तपस्या का क्या प्रयोजन। अतएव हे ब्राह्मण, तपस्या से विरत हो। वत्स, तपस्या की क्या आवश्यकता है। हे द्विज, शीघ्र ही ज्ञान सिंधु शंकर के पास जाओ। वैष्णवों ने जिस हरि भक्ति की महिमा गाई है उस सुपस्व भक्ति का लाभ करो। इस भक्ति रूपी कटार से भव बंधन कट जाएंगे। गृहस्थों के प्रति अभयदान। नवाई चैतन्य गा रहे हैं, भक्तगण बैठे हुए हैं। श्री रामकृष्ण छोटे तखत पर बैठे हुए हैं। एकाएक उठे, कमरे के बाहर गए। भक्त सब बैठे ही रहे। गाना हो रहा है। मास्टर श्री रामकृष्ण के साथ साथ गए। श्री रामकृष्ण पक्के आंगन से होकर काली मंदिर की ओर जा रहे हैं। पहले श्री राधा कांत के मंदिर में गए, भूमिष्ठ होकर प्रणाम किया। उन्हें प्रणाम करते हुए देख मास्टर ने भी प्रणाम किया।
श्री रामकृष्ण के सामने वाली थाली में अबीर रखा हुआ था। आज होली है, श्री रामकृष्ण भूले नहीं। थाली से अबीर लेकर श्री राधा कांत जी पर चढ़ाया, फिर उन्हें प्रणाम किया। अब काली मंदिर जा रहे हैं। पहले सातों सीढ़ियों पर चढ़कर चबूतरे पर खड़े हुए, माता को प्रणाम किया, फिर मंदिर में गए। माता पर अबीर चढ़ाया, प्रणाम करके काली मंदिर से लौट रहे हैं। काली मंदिर के सामने चबूतरे पर खड़े होकर मास्टर से उन्होंने कहा, बाबू राम को तुम क्यों नहीं ले आए? श्री रामकृष्ण फिर आंगन से कमरे की ओर जा रहे हैं। साथ में मास्टर हैं तथा और एक जन अबीर की थाली हाथ में लिए हुए आ रहे हैं। कमरे में आकर श्री रामकृष्ण ने सब चित्रों पर अबीर चढ़ाया। दो एक चित्रों को छोड़कर उनमें एक उनका अपना चित्र था और दूसरी यीशु की तस्वीर। अब आप बरामदे में आए। कमरे में प्रवेश करते समय बरामदे का जो भाग आता है वहीं नरेंद्र बैठे हुए हैं। किसी किसी भक्त के साथ उनकी बातचीत हो रही है। श्री रामकृष्ण ने नरेंद्र पर अबीर छोड़ा। आप कमरे में प्रवेश कर रहे हैं, मास्टर भी साथ जा रहे हैं। आपने मास्टर पर भी अबीर छोड़ा। कमरे में जितने भक्त थे सब पर आपने अबीर डाला। सबके सब प्रणाम करने लगे। दिन का पिछला पहर हो चला। भक्तगण इधर उधर घूमने लगे। श्री रामकृष्ण मास्टर से धीरे धीरे बातचीत करने लगे। पास कोई नहीं है। बालक भक्तों की बात कह रहे हैं। कह रहे हैं, अच्छा, सब तो कहते हैं कि ध्यान खूब होता है, परंतु पलटू का ध्यान क्यों नहीं होता? नरेंद्र के बारे में तुम्हारी क्या राय है? बड़ा सरल है, परंतु उस पर संसार की बड़ी बड़ी आफतें गुजर चुकी हैं, इसलिए कुछ दबा हुआ है। यह भाव रहेगा भी नहीं। श्री रामकृष्ण रह रह कर बरामदे में चले जाते हैं। नरेंद्र एक वेदांतवादी से विचार कर रहे हैं। क्रमशः भक्तगण फिर इकट्ठे हो रहे हैं। जय श्री रामकृष्ण।